जय हिंद साथियों, आप सभी का वेलकम करता हूं आपके चैनल jha maths magic पे। और बहुत ही शानदार इंफॉर्मेशन है। इंफॉर्मेशन में क्या है, दो चीज आज आपको जरूरत है एक बहुत ही शानदार नौकरी लेने के लिए। मात्र दो चीज आप में चाहिए। पहला, अगर आप टेंथ पास है। दूसरा, अगर आप फिजिकली फिट है। ठीक है, टेंथ पास और फिजिकली फिट। फिजिकली इतना फिट होना चाहिए भाई मेरे कि साढ़े तिरसठ केजी का बोरा डेढ़ सौ मीटर तक उठा के यहां से वहां तक ले जाना है। अगर ये दो बातें आप कर सकते हैं तो ये पूरा वीडियो आपके लिए है, ये पूरा वीडियो आपके लिए है। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, लाइक का बटन जरूर दबाइएगा। हम आज बात करेंगे Indian Navy में। Indian Navy में जो Fireman का वैकेंसी निकल के आ रहा है, बहुत ही शानदार वैकेंसी है और कोई एग्जाम नहीं है, बस फिजिकल टेस्ट है। और फिजिकल टेस्ट वो ऐसा टेस्ट नहीं है वो बिहार पुलिस वाला या दरोगा वाला, वो आर्मी वाला, एक सिंपल फिजिकल टेस्ट है। तो पूरी डिटेल में इस इंफॉर्मेशन को आज हम आपको इस वीडियो में देंगे। पूरे वीडियो को ध्यान से देखिएगा क्योंकि फॉर्म इसका ऑफलाइन भरा जाएगा, ठीक है, बाय पोस्ट आपको भेजा जाएगा, इस फॉर्म को भेजा जाएगा और जब आपका सिलेक्शन होगा वो भी बाय पोस्ट ही होगा। तो बहुत ही शानदार वैकेंसी है Indian Navy में, सेंट्रल गवर्नमेंट का, अच्छा सैलरी भी है और एज बार नहीं है क्योंकि मैक्सिमम एज छप्पन साल दिया हुआ है, ठीक है, छप्पन साल दिया हुआ है। तो आइए, दो कैटेगरी में ये वैकेंसी निकला है, पूरा डिटेल में हम आपको बताएंगे। इसके लिए हम आपको ले चलेंगे वेबसाइट पे। लेकिन अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और लाइक का बटन जरूर दबाइएगा और वीडियो को शेयर भी करिएगा अगर आपके कोई चाहने वाले हैं जो टेंथ पास है और फिजिकली फिट है, 165 सेंटीमीटर हाइट है और साढ़े तिरसठ केजी का बोरा एक सौ नब्बे, एक सौ अस्सी सेंटीमीटर, ठीक है ना, तक उठा के रखना है। क्लियर है? एक सौ अस्सी मीटर, यस, एक सौ अस्सी मीटर। चले चलिए तो चलते हैं आपको लेके वेबसाइट पे Indian Navy के, और वहां से पूरे नोटिफिकेशन को आपको समझना है, ध्यान से, ध्यान से समझ लीजिएगा। इसका फॉर्म अप्लाई शुरू कर दीजिएगा, ठीक है। चलिए इसके वेबसाइट पे।
चलिए तो हम इसके आधिकारिक वेबसाइट पे आ चुके हैं, Indian Navy. तो Indian Navy के इस आधिकारिक वेबसाइट पे आ चुके हैं और यहाँ से हम आपको दिखाते हैं इसका नोटिफिकेशन। नोटिफिकेशन को पूरा ध्यान से देखिएगा ताकि आप फॉर्म, क्योंकि ऑफलाइन आपको भरना है। तो देखिए ये है ना, recruitment the post of fireman and fire engine driver by absorption, ठीक है ना। तो ये दो पोस्ट है, Fireman और इंजन ड्राइवर, ये दो पोस्ट है। तो आइए इसके हम, अ, नोटिस को डाउनलोड करते हैं और बढ़िया से इसको समझते हैं, क्योंकि फॉर्म ऑफलाइन भरा जाएगा, ऑफलाइन आपको भेजना होगा बाय पोस्ट। तो कैसे फॉर्म भरना है, कैसे फॉर्म को डाउनलोड कर लीजिएगा, ये पूरे डिटेल में बताएंगे आपको, ठीक है। तो चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बहुत ही शानदार मौका है। देखो कभी-कभी क्या होता है कि अपन उस चीज़ के पीछे पूरा दम लगा देते हैं जो मिलने को नहीं रहा, और कभी-कभी ऐसा होता है कि जो चीज़ मिलने वाला है उसे इग्नोर कर देते हैं। तो मत करना इग्नोर। अगर आप फिजिकली फिट हो, टेंथ पास हो, तो डेफिनेटली आपको ये फॉर्म भरना चाहिए। चलिए सबसे पहले क्या करना है, इसके नोटिस को डाउनलोड करके खोलते हैं और इसको समझते हैं। समझिएगा ध्यान से, आराम से बैठ के समझिएगा, ठीक है। अगर फॉर्म भरने में कोई दिक्कत हो तो आप कमेंट करके हमसे पूछिएगा भाई मेरे, ठीक है ना, क्योंकि मेरा बस एक ही मकसद है कि हमारे चैनल पे जो भी हैं सबको नौकरी मिले, सरकारी प्राइवेट जिस तरह का वो चाहते हैं उस तरह का, अपना एक ही ऑब्जेक्टिव है। चलिए <clears throat> तो ये देखिए, the Indian Navy recruitment of civil personnel advertisement number this. तो application are invited through the proper channel for the post of fire engine driver and fireman classified as a general central service group C. तो अब ये केंद्रीय सरकार का जो है सर्विस हो चुका है, सर्विस है, हो क्या चुका है, है ही। तो आइए देखते हैं क्या-क्या इसमें दिया हुआ है। तो ग्रेड 3 हो गया, ठीक है। दो तरह का वैकेंसी है, एक है इंजन ड्राइवर का और एक fireman classified as a general, ठीक है। तो फायर ईस्टर्न नेवल कमांड में ये देखिए प्लेस ऑफ द पोस्टिंग जो है क्या निकल के आया है। ये है चिल्का है, सुनावेदा है, त्रिवेंद्री है, टोटल यहाँ पे 7 सीट है। जबकि ये देखिए यहाँ पे जो है ना, आ, ग्रेड 3 fireman का जो है 122 सीट है, बहुत सीट है, कम सीट नहीं है ये, ठीक है। तो टोटल यहाँ 122 सीट है, 7 सीट वहाँ पे है। तो नंबर ऑफ सीटों की संख्या आप यहाँ से देख सकते हैं। अगर आपको लगता है कि सीटों की संख्या कम है तो भाई मेरे ऐसे में जॉब नहीं होगा, आपको एक सीट चाहिए उस पर फोकस कीजिए। age limit देखिए 56 साल से ज़्यादा नहीं होना चाहिए और मिनिमम जो है ना, मिनिमम आपका वही 18 प्लस ही होना चाहिए, ठीक है। अब यहाँ पे आ जाइए, पारा 1 में क्या क्या है। तो फायर इंजन ड्राइवर के लिए इसमें क्या मांग रहा है, इसमें मांग रहा है 10th पास होना चाहिए और must have at least 3 year of experience. ये ड्राइवर के लिए है क्योंकि उसमें पोस्ट की संख्या भी कम है। जो इंजन ड्राइवर हैं उनके पास बड़े-बड़े गाड़ी चलाने का 3 साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, ड्राइवर के लिए है, ठीक है। क्योंकि दूसरा पोस्ट पे भी जाना है तो अभी पूरा ध्यान से देख लीजिएगा। यहाँ पे आपको बताया है 165 सेंटीमीटर आपका हाइट होना चाहिए, ठीक है। इसके बाद शेड्यूल ट्राइब सबको 2.5 सेंटीमीटर का छूट है। चेस्ट जो है ना फुला के, बिना फुलाए 81.5 सेंटीमीटर होना चाहिए और फुला के 85 सेंटीमीटर, वेट जो है 50 केजी होना चाहिए, ठीक है। इसका कैरिंग अ मैन 63.5 केजी, साढ़े तिरसठ के जी का जो है ना एक लिफ्ट उठा के, बाहर कोई सामान उठा के एक सौ तिरासी मीटर तक आपको 96 सेकंड में पहुंचा देना है, बस यही है। और एक गड्ढा आपको 2.7 मीटर का कूदना है, ठीक है। और 3 मीटर वर्टिकल रोप को कूदना है। तो बड़ा सिंपल है अगर कंपेयर कर लिएगा दूसरे से तो, ठीक है। ये आपका हो गया ड्राइवर वाला, ठीक है, जिसमें पोस्टों की संख्या भी कम है। अब आते हैं fireman का, देखते हैं उसमें क्या है। देखिए ये grade 3 fire must have 10th pass होना चाहिए और फिजिकली फिट होना चाहिए, ठीक है। फिर बाकी चीज़ वही है, हाइट होना चाहिए 165 सेंटीमीटर। अब देखिए इसमें कोई आपसे ये नहीं मांगा है, कोई ड्राइविंग ड्राइविंग करने वाला बात नहीं है। अब 10th पास होना चाहिए, फिजिकली फिट होना चाहिए, 165 सेंटीमीटर हाइट होना चाहिए। फिर अगर आप S S T S T में हैं तो 2.5 सेंटीमीटर कम हाइट होगा, चलेगा। चेस्ट, ठीक है, अनएक्सपेंडेड बिना फुलाए साढ़े इक्यासी सेंटीमीटर, फुला के पचासी, हाइट जो है कम से कम सॉरी वेट कम से कम पचास के जी होना चाहिए, ठीक है। इसके बाद वही है आपको तिरसठ, साढ़े तिरसठ के जी का एक जो है ना लिफ्ट को उठा के एक सौ तिरासी मीटर तक फेंकना है आपको, मतलब लेके जाना है छियानवे सेकेंड में, ठीक है। और 2.7 मीटर वाइड मतलब लंबा चौड़ा जो है ना डिच को कूदना है, तीन मीटर ऊपर जो है वर्टिकली करना है, ये है। समझ में आ गया। ये आपका जो है ना पूरा का पूरा आ, मतलब जो इसेंशियल क्वालिफिकेशन था वो था। अब चलिए मोड ऑफ सिलेक्शन क्या है, तो फिजिकल फिटनेस टेस्ट है, बस उसमें सिलेक्शन होगा। फिर आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, मेडिकल, फिर आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, फिर आपको आएगा घर पे लेटर, चिट्ठी आई है, आई वाला जो पहले आता था, अब तो ऑनलाइन हो गया सब कुछ, लेकिन ये अभी घर पे ही भेजेगा लेटर, ज्वाइनिंग लेटर। क्लियर है, यहाँ तक कोई डाउट नहीं होना चाहिए। चलिए अब आगे देखते हैं कि और क्या दिया है। प्रोविजनल अपॉइंटमेंट लेटर भेजा जाता है। The appointment of provisional selected candidate will be strictly based on the merit position based on that document verification. अब लास्ट डेट ऑफ सबमिशन क्या है, तो अभी देख लीजिए, यहाँ से जब ये निकला है, जो निकला है सत्ताईस अट्ठाईस अक्टूबर को निकला है, वहाँ से साठ दिन के लिए, ठीक है। तो अभी है आप इसको भर सकते हैं, ठीक है। चलिए हाउ टू अप्लाई, अप्लाई कैसे करना है, अब ये इंपॉर्टेंट है। तो ये देखिए इसका फॉर्म नीचे होगा, वो फॉर्म डाउनलोड कर लेना है और उस फॉर्म पे जो है ना application for the post of, जिसके लिए आप भर रहे हैं, अगर मान लीजिए आप ड्राइवर वाला भर रहे हैं तो ड्राइवर, अगर सिर्फ फायरमैन भर रहे हैं तो फायरमैन लिख देना है, ठीक है। इसके बाद नीचे जो है ना थोड़ा सा चलते हैं नीचे, इसको स्क्रॉल करते हैं और देखते हैं और क्या देना है। इसके नीचे इस, इस पीडीएफ में इसका फॉर्म भी दिया गया है, तो वो आप डाउनलोड करके निकलवा लीजिएगा और साफ-साफ भरिएगा, नहीं तो कभी-कभी फॉर्म भी रिजेक्ट हो जाता है, क्योंकि आपसे पैसा वैसा तो ये मांग नहीं रहा है। तो भाई नेवी का है तो हम क्लियर भरिएगा, दो चार ख़राब भी हो जाए तो भी साफ-साफ भरना है, ठीक है। चलिए अब इसमें क्या-क्या आपको लगाना होगा, तो चार ठो रिसेंट फोटो साइज होना चाहिए, not more than the three month. इसके बाद self attested copy of certificate to tenth का होगा, मार्कशीट होगा, ठीक है, जो भी एजुकेशनल है, और जो ड्राइवर वाले हैं उनको एक्सपीरियंस भी लगाना पड़ेगा। जनरल इंस्ट्रक्शन द क्या है, तो the cut off of determining the quality of service experience of the post will be the date of the receipt of application. चलिए जनरल इंस्ट्रक्शन दिया गया है इसमें, अगर मान लीजिए कोई आ, कास्ट बेसिस या कुछ भी भरते हैं तो वो भी आपको लगाना पड़ेगा, ठीक है। तो ये सब अपने काम का नहीं है, क्लियर है। तो चलिए अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि हम आपको रखेंगे प्रोसेस से सिलेक्शन तक पूरा अपडेट देंगे, रियल और सही इन्फॉर्मेशन। ये देखिए यही फॉर्म आपको डाउनलोड कर लेना है, यहाँ पे अपना नाम एकदम क्लियर क्लियर अक्षरों में लिखिएगा, ठीक है, पूरा साफ साफ लिखिएगा, कहीं भी जो है ना कट खुट नहीं करिएगा। एयरफोर्स नेवी का कोई भी फॉर्म हो कहीं से भी कट नहीं करना है, कट किया हुआ फॉर्म रिजेक्ट हो जाता है वहाँ से, ठीक है भाई। ये लोग के पास डिसिप्लिन बहुत होता है, ठीक है। तो ये देख लीजिए फॉर्म, इसको आप डाउनलोड कर लीजिएगा, ठीक है। चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और लाइक का बटन ज़रूर दबाइएगा और बताइएगा अगर कोई भी क्वेरी हो, कोई भी क्वेश्चन हो इस वैकेंसी संबंधित तो आप पूछ सकते हैं बिना कोई हेजिटेशन का, क्योंकि मेरा मोटो है, इस चैनल का मोटो है कि हमारे जितने भी सब्सक्राइबर हैं, व्यूअर हैं, उनको उनके लक्ष्य तक पहुंचाने में हेल्प करना। Because my motto is help us to help you. और आपको रखे पूरा अपडेट, प्रोसेस से सिलेक्शन तक पूरा रखे आपको अपडेट। तो चलिए, thank you for watching Jha maths magic once again everyone, thank you everybody. और ज़रूर इसको जो है ना शेयर भी करिएगा ताकि जिसको ज़रूरत है, ठीक है ना, उसको भी हेल्प मिल सके। Thank you once again everyone.